उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार और छवि, ये दोनों 2024 के चुनाव के बाद से मुश्किल में पड़ती है और मुश्किल कम होने की बजाय बढ़ती जा रही थी। ऐसे में माना यह जा रहा था कि 2024 में भाजपा के अंदरूनी कलह ने उसको नुकसान पहुंचाया और अब सामने 10 उपचुनाव हैं विधानसभा के और उसके बाद तैयारी रहेगी अगले विधानसभा चुनाव की। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी अंदरूनी कलह को कम करने के लिए RSS का सहारा ले रही है और RSS ने अब कमान संभाल ली है भारतीय जनता पार्टी की राजनीतिक भूमिका को बेहतर करने, घर के झगड़े को ठीक करने और दुरुस्त करने के लिए। तो आज के वीडियो में जरा पड़ताल करेंगे कि RSS की भूमिका क्या आने वाली है बीजेपी के छवि को, अंदरूनी कलह को और राजनीति को संभालने, सुधारने के लिए। कौन है वो अरुण कुमार जो मुख्यमंत्री के साथ हाई लेवल की बैठक कर रहे हैं और वह हाई लेवल की बैठक बीजेपी के नेताओं और RSS के बीच में हो रही है। क्या-क्या तय हुआ उस बैठक में और क्या रणनीति बनाई है बीजेपी ने, इस पर पड़ताल करेंगे और इसका भी मूल्यांकन करेंगे कि आने वाले दिनों में इसका क्या असर देखने को मिलेगा। स्वागत है आप सबका 4PM news network पर। मैं हूं डॉक्टर लक्ष्मण यादव। तो फिलहाल उत्तर प्रदेश जो पूरे देश की राजनीति का एक बड़ा केंद्र बना रहता है, उस उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और भारतीय जनता पार्टी के एक बड़े चेहरे के पोस्टर बॉय के रूप में yogiadityanath मुख्यमंत्री हैं। अयोध्या, मथुरा, काशी तीनों उत्तर प्रदेश में है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2014 से लेकर अब तक उत्तर प्रदेश की अहमियत को समझते हुए उत्तर प्रदेश से चुनाव लड़ते हैं। लोकसभा की 80 सीटें उत्तर प्रदेश में होती हैं और बीजेपी की राजनीति का केंद्र बना उत्तर प्रदेश, जिसका उदाहरण इस बात के रूप में आप समझ सकते हैं कि 2014 में उसमें लगभग 73 सीटें बीजेपी जीतती है और उसके बाद 2019 में भी लगभग 65 सीटें बीजेपी के पास रहती हैं। 2024 में आते आते वही बीजेपी उत्तर प्रदेश में बुरी तरह से हारती है।
और उसमें बड़ी भूमिका samajwadiparty और कांग्रेस के गठबंधन की होती है, अखिलेश यादव के PDA की होती है और बीजेपी का अंदरूनी कलह बढ़ता चला जाता है। झगड़े जो घर के थे 2017 में उत्तर प्रदेश सरकार में बीजेपी की वहाँ पर एंट्री होती है और उस समय से झगड़ा एक शुरू हुआ कि मुख्यमंत्री कौन, yogiadityanath बनाम keshavprasadmaurya, या बहुत तरह के झगड़े चलते चले आते हैं। और ऐसे में यह 2024 का चुनाव उस झगड़े को, उस पूरी सियासत को कई गुना बढ़ा देता है। 43 सीटें ऐसी जो बीजेपी हार जाती है और 7 सीटें तो ऐसी हैं जिस पर ऐसे समीकरण हैं कि माना जाता है कि हरवा दिया गया। तो बीजेपी लगभग 50 सीटों पर उत्तर प्रदेश में बुरी तरह से पीछे चली गई। उसके प्रति लोगों का रुझान नहीं रहा। जब हार का मूल्यांकन बीजेपी ने करना शुरू किया तो एक मूल्यांकन यह भी आया कि क्या बीजेपी के अंदरूनी कलह ने उनको भारी नुकसान पहुँचा दिया है। बड़ी-बड़ी बैठकें होती हैं, बहुत मूल्यांकन होता है, तमाम तरह की चीजें होती हैं और उसमें यह पता चलता है कि 2017 से लेकर 2022 तक और इवन 24 तक उत्तर प्रदेश की बीजेपी की टॉप लीडरशिप में yogiadityanath बनाम केशवप्रसादमौर्य और तमाम लोगों की राजनीति जिस तरीके से अंदरूनी कलह के रूप में आगे बढ़ती है, बीजेपी के लिए मुश्किल बढ़ती चली जाती है। इसलिए यह देख पाना मुश्किल था कि इस कलह का शिकार कौन है, इसकी वजह क्या है। बीजेपी अपने अंदरूनी कलह से इतना परेशान और इतना मजबूर होती है कि वह दिल्ली से लेकर लखनऊ तक के लोगों की रेस शुरू हो जाती है कि कौन इसका कारण है, मुख्यमंत्री को बदल दिया जाए या उप मुख्यमंत्री को बदल दिया जाए, मंत्रिमंडल बदल दिया जाए। बहुत तरह के सवाल और बहुत तरह की चिंताएँ बीजेपी के सामने आने लगती हैं। और उसी समय एक यह भी प्रयास, यह भी बहस विश्लेषकों, राजनीतिक विश्लेषकों और चुनावी गुणागणित को समझने वाले लोगों के बीच में आती है कि क्या RSS ने बीजेपी का साथ नहीं दिया, तो जो संगठन बढ़ा कि सरकार बढ़ी, इसका जो झगड़ा था, इसके समानांतर एक और झगड़ा सामने आया कि भाई RSS ने क्या बीजेपी को उतनी मदद नहीं पहुंचाई जितनी मदद पहुँचाने की दरकार थी। लंबी लंबी बैठकें दिल्ली में होती हैं कि संगठन भी बढ़ा, सरकार भी बढ़ी, अब आपसी झगड़ों को खत्म किया जाए। और उस समय यह तय किया गया कि अब ये 10 उपचुनाव एक शर्त की तरह आपके ऊपर थोपे जा रहे हैं।
इन 10 के दसों उपचुनाव में अगर आप बेहतर प्रदर्शन नहीं कर पाते हैं, तब मूल्यांकन किया जाएगा कि अब आपकी राजनीति को कैसे देखा समझा जाए। ये 10 के 10 उपचुनाव उत्तर प्रदेश की राजनीति में भारी है, क्योंकि इन 10 चुनावों में से 6 और 7 सीटें तो ऐसी हैं जो इस पे बड़े आसानी से आज की तारीख में samajwadiparty, उसके मुखिया अखिलेश यादव, उनका सामाजिक समीकरण, उनका PDA, उनके पक्ष में लोगों का माहौल, उनकी राजनीतिक सक्रियता, ये भारी पड़ रही है बीजेपी पर। ऐसे में बीजेपी अपने घर के मुश्किल को ठीक करने के लिए वापस उसी संगठन से तालमेल बनाती है और जिम्मेदारी RSS के ऊपर दी जाती है। नागपुर से लेकर दिल्ली में बैठकें होती हैं और उन बैठकों के जरिए ये तय करने की कोशिश की जाती है कि भाई कैसे यह बदलाव आएगा। तो RSS को ये जिम्मेदारी सौंपी जाती है कि आप जाकर के वहां पर बैठक करिए और उत्तर प्रदेश के चुनावी समीकरण को संभालिए। RSS की तरफ से बड़े नाम, बहुत महत्वपूर्ण अरुण कुमार, जो RSS में भी संगठन मंत्री हैं, बीजेपी के साथ उनको प्रभार मिला हुआ है कि तालमेल बनाएंगे, और उन अरुण कुमार को लखनऊ भेजा जाता है, लखनऊ। और तब तक दिल्ली के निर्देश पर मुख्यमंत्रियों और उप मुख्यमंत्रियों के बीच की खाई को शांत करने की कोशिश के निर्देश तो दे दिए गए, लेकिन वह शांत करने के बाद राजनीतिक फायदे में कैसे तब्दील होगा, वह कैसे इस तरह से उन्हें फायदा दे पाएगा कि आप बीजेपी का फायदा दे पाए। बड़ी अहम बैठक मुख्यमंत्री निवास पर होती है लखनऊ में, 5 कालिदास मार्ग, और मुख्यमंत्री निवास पर सीधे वो बैठक बुलाई जाती है। खुद मुख्यमंत्री yogiadityanath और RSS की तरफ से अरुण कुमार इस बैठक की साझा अध्यक्षता करते हैं। और इस बैठक में दोनों उप मुख्यमंत्री यानी ब्रजेश पाठक और keshavprasadmaurya भी शामिल होते हैं, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी भी शामिल होते हैं। यह बैठक मुख्यमंत्री के आवास पर होती है, बड़ी बैठक मानी जाती है। उत्तर प्रदेश के राजनीतिक गलियारों में अपना दखल रखने वाले तमाम लोग इस बैठक की अहमियत को समझते हैं और वो इस रूप में देखते हैं कि अगर यह बैठक हो रही है तो इसके पीछे एक बड़ी भूमिका इस तरीके से बन रही है कि अब लगता है घर के झगड़ों को ठीक करना हो या जमीनी स्तर पर जाकर चुनाव जितवाने के लिए बूथ मैनेजमेंट करना हो, RSS की भूमिका बढ़ेगी, RSS अपनी भूमिका बढ़ाएगा और RSS की बढ़ी हुई भूमिका के साथ क्या इस तरीके से बीजेपी अपने को मजबूत करेगी? बैठक होती है, बैठक में बाकायदे पहला निर्देश दिया जाता है कि संगठन और सरकार दोनों बराबर है। जितने भी लोग उत्तर प्रदेश की राजनीति पे नजर रखते हैं, मीडिया के सूत्र हैं, उन सब के जरिए ये कहानियां धीरे-धीरे बाहर आ रही हैं। और वो कहानी ये है कि जो झगड़ा था, पहला निर्देश दिया गया कि यह झगड़ा बीजेपी के लिए भारी पड़ रहा है और इस झगड़े को खत्म करने के लिए एक मंच पर, एक फोटो फ्रेम में एक साथ उत्तर प्रदेश बीजेपी के सभी बड़े चेहरे दिखाई देंगे। हालांकि ये निर्देश तो पहले ही उत्तर प्रदेश की बीजेपी को दिल्ली की बीजेपी से मिल चुका था और इसीलिए आप देखेंगे कि परसों कल जो हुआ, मुख्यमंत्री पूर्व जो थे कल्याण सिंह, कल्याण सिंह की दूसरी शहादत दिवस को जब बीजेपी मनाना शुरू करती है तो उस दूसरी शहादत दिवस के दिन मुख्यमंत्री के बगल में दोनों उप मुख्यमंत्रियों और प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी, उनकी कुर्सियां लगी होती हैं। कई बैठकों की तस्वीरें आने लगती हैं कि ये सारे लोग एक साथ बैठक में शामिल हो रहे हैं, क्योंकि वही उत्तर प्रदेश है जिसमें ऐसी खबरें सुनाई देने लगी थी कि मुख्यमंत्री बैठक बुला रहे हैं और उप मुख्यमंत्री बैठक में नहीं जा रहे हैं, मुख्यमंत्री बैठक बुला रहे हैं और उनके मंत्री उस बैठकों में शामिल नहीं हो रहे हैं। और ऐसा माना जा रहा था कि झगड़ा इतना बढ़ गया है कि अब उन दोनों में से कोई एक ही बचेगा। इस तरह के तमाम कवायद के बीच RSS की तरफ से यह संकेत और यह निर्देश दिया जाता है कि कोई भी झगड़े की बात, संगठन हो, सरकार हो, किसी भी तरह की चीज हो, अब ये पब्लिक डोमेन में नहीं आएगी। एक फोटो फ्रेम में सब लोग एक साथ बैठेंगे। उसके बाद सूत्रों के मुताबिक दूसरी महत्वपूर्ण बात इस बैठक में यह होती है कि RSS कहता है कि हम बूथ पर मजबूती के लिए जिम्मा संभालेंगे। यानी इससे एक बात यह भी तय हो जाती है कि क्या इसके पहले के चुनाव में RSS ने बूथ के मैनेजमेंट का जिम्मा नहीं संभाला? क्या इसके पहले की बैठक या चुनावों में क्या RSS ने अपनी भूमिका कम कर ली थी? हम अभी थोड़ी देर बाद इसका विश्लेषण करेंगे कि RSS और बीजेपी का रिश्ता क्या है। लेकिन इस बैठक में दूसरा बहुत महत्वपूर्ण निर्णय ये लिया गया कि अब RSS जमीन पर बीजेपी को मजबूत करने के लिए काम करेगा। शर्त यह भी रखी गई कि RSS के लोगों को संगठन और सरकार में जगह व्यवस्थित मिलने लगे।
कई बोर्ड और कई निगम हैं जिनमें बीजेपी के लोग हैं, लेकिन अब उसमें RSS के लोगों को मौका दिया जाए, उनके लोगों को सुना जाए, उनके लोगों को अहमियत दी जाए, उनके लोगों को ताकत दी जाए और RSS के लोग बीजेपी को ताकत देने के लिए जमीन पर उस एजेंडे को ले चलेंगे जो एजेंडा भारतीय जनता पार्टी सरकार का हो। ये इस तरह की बैठक के कुछ बहुत महत्वपूर्ण बिंदु उभर के सामने आते हैं। एक तरफ गुट बना हुआ था भूपेंद्र चौधरी का, दूसरी तरफ गुट बना हुआ था एक डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक का, तीसरी तरफ गुट सबसे मजबूत जो था वो केशव प्रसाद मौर्य अपना गुट बनाए ही हुए थे, संगठन बढ़ा के सरकार, और yogiadityanath मुख्यमंत्री हैं। RSS ने कहा कि ये सारे गुटों को खत्म करके अब एक रणनीति बनेगी। अगर ये नहीं हुआ तो अखिलेश यादव का PDA और कांग्रेस और सपा का गठबंधन, ये सब मिल करके बड़ा नुकसान करेंगे बीजेपी का, और बीजेपी के खिलाफ जनता में एक तरह से वैसे ही माहौल बना हुआ है। उस माहौल का लाभ अगर samajwadiparty उठा लेती है और इसी 10 उपचुनाव में से 7-8 सीटों पर उपचुनाव अगर सपा जीत गई, और अगर सपा ये उपचुनाव जीत गई तो ऐसे में क्या होगा, यह बड़ा दिलचस्प सवाल है। और इस सवाल को समझने और एहतियातन इस सवाल से बीजेपी को बचाने के लिए RSS ने जिम्मा ले लिया है। तो RSS ये वही संस्था है जो आज तक गैर राजनीतिक होने का दम्भ भरती रही है। RSS नागपुर की वह संस्था है जो कहती है कि उसका राजनीति से कोई रिश्ता नहीं, लेकिन वही RSS बीजेपी से बीजेपी को अपनी राजनीतिक पार्टी के रूप में स्थापित कर रही है। ये वही RSS है जो केंद्र में नरेंद्र मोदी की सरकार हो, अटल बिहारी की सरकार हो, या प्रदेशों में बीजेपी की सरकारें हों, उनको मजबूत करती है, अपना कैडर वहां ट्रेंड करती है, उन्हें बीजेपी में भेजती है, अपनी विचारधारा को जो वहां पर प्रैक्टिस कर रही होती है उसको बीजेपी की सरकार से लागू कराती है। अपने गांव के लोगों को जहां ट्रेंड करती है RSS, वहां उनको चुनाव आने पर बीजेपी को वोट मांगने के लिए लगा देती है। गांव के बूथ बूथ से फीडबैक RSS के कर्मचारियों से निकलवाती है और वहां लोगों को भिजवाती है। सरकार में बैठे लोग उस फीडबैक से चुनाव जीतने का समीकरण साधते हैं। RSS वह संस्था है जो घोर राजनीति करती है, और RSS की इस राजनीति का एक उदाहरण यह भी है कि जब बीजेपी उत्तर प्रदेश में अपनी मुश्किल में घिरी हुई है, ऐसे मुश्किल के वक्त में उसको मुश्किल से उबारने के लिए, उसको मजबूत करने के लिए, घर के झगड़े को ठीक करने, चुनाव जीतने, एजेंडा सेट करने, इन सारी चीजों के लिए आगे बढ़कर जिम्मेदारी बढ़ाने कौन आ गया? RSS आ गया।
तो क्या RSS बीजेपी के घर के भीतर के झगड़े को अपने इन निर्देशों के द्वारा पूरी कर पाएगी उन उस उम्मीद को जिसकी उम्मीद में ये बड़ी बैठक मुख्यमंत्री आवास में हुई? क्या RSS ने अब बढ़कर भूमिका वो ले ली है कि बीजेपी के लोग अगर आपस में नहीं सुलझा पा रहे हैं तो कहीं ऐसा ना हो कि उत्तर प्रदेश जैसे एक मजबूत प्रदेश की कमान हाथ से निकल जाए? क्या इस चीज को पूरा कर पाएगी RSS? और क्या, क्या बीजेपी के आंतरिक कलह के जितने गुट हैं वो RSS को इतना महत्व देंगे कि जो निर्देश RSS दे दे उसको वो पूरा कर लें और आपस के झगड़े को खत्म करके एक फोटो फ्रेम में दिखने लगे और एक दूसरे की तारीफ। अब अगर आप केशव प्रसाद मौर्य के बयानों को सुनिए तो आप ये पाएंगे कि केशव प्रसाद मौर्य के कई बयान पिछले दिनों से मुख्यमंत्री की तारीफ में कसीदे पढ़ते हुए मिलते जाएंगे कि मुख्यमंत्री देश के सबसे अच्छे मुख्यमंत्री कौन? योगी आदित्यनाथ। मुख्यमंत्री ने कमाल किया, मुख्यमंत्री ने धमाल किया, तो क्या ये असर देखने को मिल रहा है? और क्या RSS ने जो अपने लोगों को सरकार और बोर्ड निगमों में शामिल करने की एक कवायद दी है, क्या बीजेपी सरकार और उसको मान करके RSS को और मजबूत करेगी? और क्या ये सब मिल करके अखिलेश यादव के PDA और सपा कांग्रेस गठबंधन को रोकने में कामयाब हो पाएंगे? इस पर आप भी नजर बनाए रखिएगा, हम भी इस पर नजर बनाए रखेंगे और अगली बार इसका विश्लेषण करेंगे। तब तक आप अपनी प्रतिक्रिया नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। फिर मिलेंगे किसी और टिप्पणी के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।